Hello guys, birds care info में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे पैरेट का पंख क्यों झड़ रहा है और इसे कैसे ठीक करें। तो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, सो वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लें ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो कुछ दिनों से आपके पैरेट का फेदर झड़ रहा होगा। इनफैक्ट मेरे कई सब्सक्राइबर्स भी मुझे इंस्टाग्राम पर बता रहे थे कि उनके पैरेट का फेदर तेज़ी से गिर रहा है। तो ऐसे में आप लोग घबरा जाते हैं और गलत डिसीजन ले लेते हैं। ऐसे में आप अपने पैरेट को एनिमल डॉक्टर के पास ले जाते हैं जिसे बर्ड्स की ज़रा भी नॉलेज नहीं होती, और वो डॉक्टर आपके पैरेट के साथ एक्सपेरिमेंट कर देता है, जिसके बाद आपका पैरेट और भी ज़्यादा बीमार हो जाता है या मर जाता है। तो आपको ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना है। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी नॉलेज मिलती है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर से शेयर करना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके पैरेट का फेदर झड़ रहा है तो उसके मेन रूप से दो रीज़न होते हैं। पहला तो आपका पैरेट सिक है और दूसरा आपके पैरेट का मोल्टिंग चल रहा है। मानसून में पैरेट अपना फेदर को मोल्ड करते हैं और न्यू फेदर लाते हैं। मतलब कि मोल्टिंग सीजन में आपके पैरेट जितने सारे ओल्ड फेदर होते हैं वो झड़ जाते हैं और न्यू फेदर्स आती है। और पैरेट को सिक होने का मतलब है कि पैरेट को विटामिन और कैल्शियम की कमी है। मोल्टिंग पीरियड में पैरेट जैसे जैसे अपने ओल्ड फेदर्स को गिराते हैं वैसे वैसे न्यू पिन फेदर भी आते रहते हैं और ये एक बिल्कुल नेचुरल प्रोसेस है जो कि हर बर्ड में होता है। लेकिन अगर आपका पैरेट सिक है और उसके सारे फेदर्स गिर गए हैं और वापस नहीं आ रहे, तो ऐसे में आपको क्या करना है? तो आपको एक मेडिसिन लाना होगा जिसका नाम है नेक्टन, जिसको दो दो ड्रॉप डेली अपने पैरेट को पिला देना है, जिसके बाद धीरे धीरे आपके पैरेट के बॉडी पर पिन फेदर दिखने लगेंगे। लेकिन इतने से ही नहीं, बल्कि आपको अपने पैरेट की बहुत ज़्यादा केयर करनी होगी। अपने पैरेट को रेगुलर बाथ देना होगा। पैरेट के और पैरेट के आसपास के साफ़ सफाई का खास ध्यान रखना है। और सबसे मेन, पैरेट के डाइट में कुछ चेंजेस करनी है जिस पर मैं डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले ताकि जैसे मैं वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.